तो आए यह दिखते हैं कि हम इस कोर्स में क्या-क्या कवर करने जा रहे हैं तो बेसिक्स जैसे कि मैं पहले ही जिक्रेट चुका हूं हम लोग कुछ बेसिक्स कवर करेंगे क्लावड कंप्यूटिंग की लेकर उसके बाद हम लोग यह देखेंगे कि कंपनी को या एक organization को cloud computing adopt करने के benefits क्या क्या होते हैं इसके लाव हम लोग देखेंगे के मुखलेफ deployment models क्या हैं जो companies adopt करती हैं अपने cloud computing को adopt करने के लिए AWS की services को specifically adopt करने के लिए अब कुछ specific products जिनके बारे में हम लोग इस course में पढ़ेंगे उसमें सबसे पहले IEM है which stands for identity access management cloud compute है virtual machine provisioning की service है उसके बाद हम लोग देखेंगे storage की service जिसको simple storage service कहते हैं या S3 भी कहते हैं उसके बाद आजकल की दुनिया में क्योंके बहुत सारा कुछ internet के ओपर web development और web applications की शकल में हमारे सामने आता है तो इनकी lost while delivery जिसमें customer को low latency के साथ services provide करना तो उसमें services हैं जिनको elastic load balancers कहते हैं उसको हम लोग देखेंगे उसके बाद हम लोग देखेंगे के cloud front क्या product है और DNS management का जो product है या tool है AWS का route 53 उसको देखेंगे उसके बाद हम लोग monitoring और policing अपने infrastructure या IT या AWS की services के उपर नज़र रखने के लिए हम लोग cloud watch को देखेंगे हम लोग cloud trail को देखेंगे और simple notification service और SNS इसको SNS भी कहते हैं उसको देखेंगे इन basic services के अलावा हम लोग database specific products को भी देखेंगे जिसमें सबसे पहले RDS है relational data service कहलाती है जिसके अंदर हम लोग किसी भी तरह के relational databases को spin up कर सकते हैं most commonly available MySQL Postgres जैसे और Microsoft और Oracle के databases में available होते हैं हमारे लिए उसके बाद AWS की product है DynamoDB के नाम से जोके NoSQL या Big Data की दुनिया से तालक रखती है उसको देखेंगे हमने और again दोबारा web services की तरफ अगर आया जाए तो elastic cache एक ऐसी चीज है जोके websites को data deliver करने या data quickly deliver करने में customer को help रती है तो हम लोग elastic cache को देखेंगे यह भी एक तरह की database ही है जिसको हम लोग देखेंगे जिसको website के साथ integrate किया जा सकता है उनकी performance बेटर करने के लिए उसके बाद हम लोग देखेंगे एक data warehousing tool जोके AWS का आगे इन अपना product है Amazon Redshift क्यालाता है बहुत popular है बहुत सारी companies जिब अपना बहुत सारा data AWS के ओपर move करना चारी होती है और उसको data warehousing की शेकल में रखना चारी होती है तो वो Redshift को opt करती है उसके बाद serverless computing जोके बहुत तेजी से popular हो रहा है उससे related product है Lambda के नाम से जिसको हम लोग देखेंगे इसके इलाबा यह कुछ core products है इनमें कुछ basic products है कुछ advanced products है जिनको हम लोग देख रहे हैं इसके लाब हम कुछ और products को भी cover करेंगे जोके यहाँ पर भी mention नहीं है लेकिन जो हम लोग practically देखेंगे तो हम कुछ और products के बारे में भी discuss करेंगे उनका भी जिकर आएगा इसके लाबा एक टॉपिक है जिसको हम लोग study करेंगे जोके बहुत ही critical है understand करना जब आप AWS के पर काम कर रहे हैं और उसको कहते हैं Shared Responsibility Model Shared Responsibility Model basically हमें यह बताता है कि as a customer हमारी क्या responsibility है और AWS की क्या responsibility है तो यह चीज़ समझना बहुत जरूरी है AWS के वेपर काम करने के लिए और आखर में हम लोग pricing को देखेंगे प्राइसिंग प्राइसिंग की प्राइसिंग को समझना बहुत जरूरी है customers के साथ customers को अच्छी value for their money देने के लिए आपको प्राइसिंग की प्राइसिंग समझना जरूरी है यह बहुत बहुत फ्रीकुंटली चेंज़ दी रहती है नहीं प्राइसिंग भी आती रहती है तो आखर में हम लोग pricing को देखेंगे